तो इसके भी ढेर सारे एग्जांपल्स हमने जो है चैप्टर के अंदर आपके डिस्कस किए हुए थे। सो ये आपका एक बेसिक इंट्रोडक्शन और मीनिंग था। अब इसके बाद में अगर हम डिस्कस करें Psychology as a discipline, तो उसके बारे में जानते हैं कि Psychology एग्जैक्टली क्या है। बहुत से लोगों को ये एक चीज़ रहती है कि Psychology साइंस है या Psychology एक आर्ट है। तो बेसिकली Psychology वैसे तो मतलब अभी यहाँ पर पढ़ोगे तो और अच्छे से चीज़ें क्लियर होंगी, बट Psychology एक आर्ट भी है और एक साइंस भी है। Psychology को साइंस के अंदर भी स्टडी किया जाता है, Psychology को जो है आर्ट्स के अंदर, ह्यूमैनिटीज़ के अंदर भी स्टडी किया जाता है। सो बेसिकली, अ, कुछ स्टूडेंट्स थोड़े से कंफ्यूज हो जाते हैं। जनरली जैसे कोई पूछ रहा है कि क्या इसको आर्ट्स में पढ़ा जाता है, तो स-, जो आपके टेंथ के बाद में इलेवेंथ ट्वेल्थ में आप इसको ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम के अंदर पढ़ते हो और बाकी आप एज एन एडिशनल सब्जेक्ट ले सकते हो। अगर आप साइंस पढ़ रहे हो या आप कॉमर्स में हो तो एडिशनल सब्जेक्ट ले सकते हो आप, बट जनरली ये ह्यूमैनिटीज़ स्ट्रीम के अंदर ही आता है। और उसके बाद में जब आप ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन पर होते हो तो साइंस फैकल्टी के अंदर भी Psychology को पढ़ा जाता है, ठीक है। तो ये एक जो बेसिक कंफ्यूजन होता है, I hope ये क्लियर हो गई होगी। अब डिसिप्लिन पर हम आए तो Psychology में बिहेवियर, एक्सपीरियंस, मेंटल प्रोसेसेस को पढ़ा जाता है and is seek to understand and explain how the mind works and how different processes result in different behaviour. तो बेसिकली Psychology के अंदर क्या पढ़ा जाता है कि माइंड कैसे काम करता है। मतलब ये एक छोटा-छोटा हम ये देख रहे हैं कि कैसे Psychology धीरे-धीरे करके डेवलप हुआ। तो Psychology में पहले सिर्फ और सिर्फ माइंड को स्टडी किया जाता था कि माइंड कैसे वर्क करता है और साथ ही साथ में डिफरेंट डिफरेंट मेंटल प्रोसेसेस जिसमें आपका रिमेंबरिंग, लर्निंग, नोइंग, ये सारी चीज़ें आती हैं। तो इन चीज़ों के थ्रू आप कैसे जो है बिहेव करते हो या आपके मेंटल प्रोसेसेस कैसे आपके बिहेवियर को अफेक्ट करते हैं। So for example when we observe other as common person, our own point of view of influence our interpretation of their behaviour and experiences. अब जनरली जैसे क्या होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल Psychology में तो माइंड को स्टडी करना, मेंटल प्रोसेसेस को स्टडी करना, बट जनरली होता क्या है, जैसे हम किसी तरह के कोई ह्यूमन बिहेवियर एक्सपीरियंस को देख रहे होते हैं। जैसे अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि हम ऐसा सोचते हैं कि जैसे फॉर एग्जांपल आप हॉस्टल में रह रहे हो, आप अपनी फैमिली से बहुत ज़्यादा दूर हो, तो इसीलिए आप बहुत ही ज़्यादा जो है मतलब चिड़चिड़े हो चुके हो, आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था, आप बहुत ही बुरा फील करते थे, तो आप बहुत चिड़चिड़े हो चुके हो और रूडनेस जो है वो आपके बिहेवियर के अंदर आ चुकी है। तो ये एक हमारा कॉमन जो है मतलब हमारा कॉमन सेंस ऐसा बोलता है, हमको ऐसा लगता है कि ये चीज़ देख के एक हमारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू है कि वो पर्सन ऐसा बिहेव करता है, इतना ज़्यादा रूड है, तो उसके पीछे ये रीज़न रहा होगा। तो ये कहीं ना कहीं एक थोड़ी सी बायस्ड एक्सप्लेनेशन है जहां पर हम क्या कर रहे हैं कि हम अपने कॉमन सेंस को उसमें ऐड करें कि वो पर्सन ऐसा करता होगा। क्या पता, क्या पता कि एग्जैक्ट चीज़ ये है कि हॉस्टल में उसको शायद बुली किया जाता हो या उसके साथ में बहुत अच्छा ट्रीटमेंट नहीं होता होगा या उसका पढ़ाई में मन नहीं है या उसकी कोई और हॉबी है जिसे वो हॉस्टल के अंदर रहते रहते जो है पूरी नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़ा हो चुका है, या कोई चीज़ है जो उसे बार बार परेशान कर रही है और मतलब फैमिली का तो कोई इशू ही ना हो इसके अंदर। तो एग्जैक्टली रियलिटी क्या है उसे Psychology के अंदर स्टडी किया जाता है। Psychology try to minimise such biases in their explanation of behaviour and experiences in various ways.
कि एग्जैक्टली आप बिहेवियर, आपके एक्सपीरियंसेस किन सारी चीज़ों की वजह से हो रही हैं, उसको Psychology में एक्सप्लेन किया जाता है, जिसके अंदर कॉमन सेंस को कंसिडरेशन में नहीं लिया जाता। तो Psychology एज अ डिसिप्लिन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर भी कुछ पॉइंट्स है जिसको एड ऑन कर लो, जिसको जो है मतलब नोट डाउन कर लो यहाँ पर कि Psychology के अंदर क्या सारी चीज़ों को पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले Psychology एज अ डिसिप्लिन क्या क्या पढ़ते हैं हम इसमें? हाउ माइंड वर्क्स, माइंड कैसे काम करता है, डिफरेंट डिफरेंट मेंटल प्रोसेसेस के बारे में, और इस मेंटल प्रोसेस के प्रोसेसेस के अंदर आपके क्या क्या आ गए, आपके ह्यूमन एक्सपीरियंसेस और ह्यूमन बिहेवियर। इसी के साथ साथ में जो है मतलब चीज़ों की बायस्ड एक्सप्लेनेशन नहीं करता, कॉमन सेंस को यूज़ नहीं करता कि एग्जैक्टली हमारा एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, हम मतलब वो आपका कॉमन सेंस ही कहलाता है ना, तो कॉमन सेंसिकल एक्सप्लेनेशन जो होती हैं, कॉमन कॉमन सेंसिकल एक्सप्लेनेशंस, इसको जो है यूज नहीं करता है, कॉमन सेंसिकल एक्सप्लेनेशंस को यूज नहीं करता है, बल्कि क्या एक चीज करता है, अनबायस्ड एक्सप्लेनेशन। अनबायस्ड एक्सप्लेनेशन जहां पर एग्जैक्टली क्या एक चीज हो रही है उसको एक्सप्लेन किया जाता है Psychology के अंदर। क्लियर है? सो ये आपके थ्री पॉइंट्स हो गए, वन टू थ्री। और देखो ऐसा करने से होगा क्या, बेसिकली नोट्स बनाने से क्या होगा कि एक तो ये चीज़ है कि जब भी आपको एग्जाम के लिए पढ़ना है तो आपके पास में नोट्स हैं, आपको पूरा चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो आप पहले ही पढ़ चुके हो, आप रिवीजन भी कर चुके हो। अब एग्जाम टाइम आया या छोटे मोटे टेस्ट देना है चैप्टर से रिलेटेड, फटाफट नोट्स उठाए, फटाफट जो है पेजेस पलटे, एक बार जो है ऐसे नजर मार ली और सारा कुछ रिवाइज हो जाता है। तो इसलिए नोट्स बनाना चाहिए। इसके बाद में some do so by seeking to make their analysis scientific and objective. अब हमको जो है Psychology की अनबायस्ड एक्सप्लेनेशन देनी है, जहां पर हमारा अपना पॉइंट ऑफ व्यू ना हो, बल्कि एग्जैक्टली रियलिटी को जो है हम यहाँ पर बताएं कि क्या सारी चीजें हो रही हैं। तो कुछ साइकोलॉजिस्ट या कुछ जो भी मतलब इसमें रिसर्च या स्टडी कर रहे होते हैं वो क्या करते हैं कि साइंटिफिक और ऑब्जेक्टिव एनालिसिस करते हैं, मतलब कि चीज़ों को साइंटिफिकली स्टडी करना, फैक्ट्स वगैरह इन सारी चीज़ों के बारे में जानना और ऑब्जेक्टिवली स्टडी करना, मतलब चीज़ों को ऑब्जर्व करके फिर उसके बारे में जो है एक्सप्लेनेशन देना। Others seek to explain behavior from the point of view of experiencing person because they think that subjectivity is a necessary aspect of human experience. और कुछ क्या करते हैं, कैसे Psychology में कंसेप्ट्स को या फिनोमेना को या फिर ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को एक्सप्लेन करते हैं, वो ये बोलते हैं कि ह्यूमन एक्सपीरियंसेस को या ह्यूमन के बिहेवियर को हम उसकी सब्जेक्टिविटी से ही समझ सकते हैं। सब्जेक्टिविटी का मतलब जो भी पर्सन उसको एक्सपीरियंस कर रहा है सिर्फ वही हमको बता सकता है और उसकी बातों को सुन के फिर हम जो है किसी तरह का कोई एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं, क्योंकि सब्जेक्टिविटी ह्यूमन एक्सपीरियंस का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है। जैसे अभी मैंने आपको एक एग्जांपल दिया कि अगर आपको चोट लगी है तो उसका दर्द सिर्फ और सिर्फ आप ही फील कर सकते हो क्योंकि आपको चोट लगी है, तो ये क्या होगी, सब्जेक्टिविटी होगी। और ऑब्जेक्टिविटी जहां पर हम चीजों को ऑब्जर्व करके, देख के, समझ के फिर अपनी जो भी स्टडी है उसमें डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। तो दो तरह से जो है Psychology में स्टडी की जाती है, एक या तो आप साइंटिफिक और ऑब्जेक्टिवली करो या दूसरी आप सब्जेक्टिवली करो। तो इस तरह से चीजों को स्टडी किया जाता है। तो आपने जो यहाँ पर अनबाइस्ड एक्सप्लेनेशन पढ़ा, इसको आप दो तरह से लिख लो। आप ऐसे इसमें लिखो कि एक हो गया साइंटिफिक, साइंटिफिक एंड ऑब्जेक्टिव, एक इस तरह से जो है अनबाइस्ड एक्सप्लेनेशन किया जाता है, और दूसरा सब्जेक्टिविटी को ध्यान में रख के, दूसरा किसको, सब्जेक्टिविटी को ध्यान में रख के। क्लियर है? ऐसे करके जो है एक पूरा चार्ट बना लो, ऐसे करके अपने नोट्स बनाते चलो। अब इसके बाद अगर हम बात करें इंडियन ट्रेडिशन में, तो इंडियन ट्रेडिशन में Psychology में अगर हम चीज़ों को समझ रहे हैं, साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग करें किसी कंसेप्ट की, किसी फिनोमेना की, तो हम सेल्फ रिफ्लेक्शन और कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रखते हैं कि वो पर्सन का कॉन्शियसनेस और साथ ही साथ में जब हम चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हम जो है मतलब एक तरीके के कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस को, अवेयरनेस को ध्यान में रखें, और दूसरी तरफ सेल्फ रिफ्लेक्शन होना चाहिए। ठीक है, तो सेल्फ रिफ्लेक्शन हो और साथ ही साथ में हमारे अपने कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस हों, इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रख के हम साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग करते हैं इंडियन ट्रेडिशन में। किस एक चीज़ को, सेल्फ रिफ्लेक्शन और कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रखते हुए। सेल्फ रिफ्लेक्शन जहां पर आपके अपने आइडियाज भी हों, मतलब एक तो हम ये बोल रहे हैं कि अनबायस्ड एक्सप्लेनेशन होना चाहिए, आपके अपने पॉइंट ऑफ व्यू या आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग उसके अंदर नहीं आनी चाहिए। बट दूसरी तरफ इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया में जब भी साइकोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग की जाती है तो उसमें क्या चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है कि सबसे पहले तो आप एक सेल्फ रिफ्लेक्शन देखो कि सबसे पहले आप चीज़ों को कैसे समझते हो, और फिर उसके बाद में जो भी कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस रहे हैं पर्सन के, उन चीज़ों को समझो। ओवरऑल हर एक चीज़ पर ध्यान दी जाती थी। और जब इंडिया में ऐसा होने लगा, जब हम सेल्फ रिफ्लेक्शन और कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस को ध्यान में रख के स्टडी करते थे, तो बहुत से वेस्टर्न साइकोलॉजिस्ट जो थे उन्होंने भी सेल्फ रिफ्लेक्शन और सेल्फ नॉलेज को ह्यूमन बिहेवियर और एक्सपीरियंसेस को पढ़ने में मतलब जो है ध्यान में रखा कि जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे सपोज हम किसी ए पर्सन को स्टडी कर रहे हैं, इसके बारे में जान रहे हैं, इसके एक्सपीरियंसेस, इसके बिहेवियर को पढ़ रहे हैं, तो इसके साथ साथ में हमारे अपने सेल्फ रिफ्लेक्शन, हमारा अपना सेल्फ नॉलेज भी हमको यूज करना चाहिए, क्योंकि हम भी तो ह्यूमन्स ही हैं। तो ये इंडिया के मतलब इंडियन ट्रेडिशन से हमको Psychology में एक और न्यू पॉइंट ऐड होता हुआ दिख रहा है, समझ में आ रहा है। Now there are differences in the way psychologists go about the study of behavior, mental processes and experiences. They seek to understand and explain, explain them in a systematic and verifiable manner. तो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं, बहुत सारे पॉइंट ऑफ व्यू हैं कि कैसे आप बिहेवियर को, एक्सपीरियंसेस को, माइंड को स्टडी करोगे। बट सभी साइकोलॉजिस्ट की अपनी अपनी डेफिनेशन है, अपना अपना तरीका है जिसके थ्रू वो सिस्टमेटिक और वेरीफिएबल मैनर में Psychology में दिए गए फिनोमेना को स्टडी करते हैं। आइए ये भी समझ में, तो जो मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रही थी कि Psychology एज अ डिसिप्लिन, तो उसमें सबसे पहले माइंड कैसे वर्क करता है, सेकेंडली मेंटल प्रोसेसेस को स्टडी करना जिसके अंदर हम ह्यूमन बिहेवियर, ह्यूमन एक्सपीरियंस को स्टडी कर रहे हैं। थर्डली हमारा एक्सप्लेनेशन अनबायस्ड होना चाहिए जिसमें हम या तो साइंटिफिकली और ऑब्जेक्टिवली स्टडी कर सकते हैं या चाहे हम सब्जेक्टिविटी को ध्यान में रखते हुए स्टडी कर सकते हैं। और इसी के साथ में इंडिया के ट्रेडिशन में या इंडियन ट्रेडिशन में सेल्फ रिफ्लेक्शन, सेल्फ रिफ्लेक्शन और इसी के साथ में कॉन्शियस एक्सपीरियंस या कॉन्शियस एनालिसिस, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिसकी वजह से हमको Psychology में एक और नई थीम ऐड होती हुई दिख रही है। तो सभी की अपनी अपनी डेफिनेशन है, बट जो भी स्टडी हो, जो भी स्टडी हो दैट मस्ट बी वेरीफिएबल। वो स्टडी कैसी होनी चाहिए, वेरीफिएबल होनी चाहिए और साथ ही साथ में सिस्टमैटिक मैनर में कंडक्ट की जानी चाहिए। वेरीफिएबल एंड सिस्टमैटिक। जो भी स्टडी आप कर रहे हो Psychology के अंदर, क्योंकि Psychology एक डिसिप्लिन है जिसके अंदर स्टडी किया जाता है माइंड या सोल को, तो और जो भी आप स्टडी कर रहे हो वो सिस्टमेटिक वे में हो और इसी के साथ साथ में वेरीफिएबल हो। ऐसा ना हो आपने स्टडी कर लिया, आपने कंक्लूजन बना दिया, बट एग्जैक्टली वो रियलिटी में है ही नहीं चीज़। तो वेरीफाई आप उसको करो कि ये आप मतलब एग्जैक्ट रियलिटी है या नहीं, और दूसरी तरफ वो सिस्टमेटिक मैनर में होनी चाहिए। तो इस तरह से Psychology एज अ डिसिप्लिन जो है वो धीरे धीरे इवॉल्व होता है और उसमें डिफरेंट डिफरेंट साइकोलॉजिस्ट अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं कि कैसे हमको स्टडी करनी है। Next, Psychology is a young science. अब जो वो हम साइंस और आर्ट वाली चीज पर आ रहे थे, तो Psychology क्या है, एक यंग साइंस है। ये तो हमने पढ़ लिया किस कैसे Psychology में स्टडी वगैरह की जाती है, कौन कौन सी चीजों को हम स्टडी करते हैं। अब Psychology एक साइंस भी है, तो जिस मतलब और एक बहुत ही पुराना नॉलेज डिसिप्लिन है, वेरी ओल्ड नॉलेज डिसिप्लिन। अ, मतलब हम ये एक अंदाजा लगा सकते हैं कि 1879 में सबसे पहली लेबोरेटरी लीप्जिग में Psychology की ओपन होती है। तो मतलब ये एक बहुत ही ओल्ड नॉलेज डिसिप्लिन है और Psychology एक यंग साइंस भी है। बट किस तरह की साइंस है इसको लेके हमेशा से डिबेट्स होते रहे हैं कि Psychology, हम बोलते रहे हैं कि Psychology साइंस से पढ़ रहे हैं हम ह्यूमैनिटीज के अंदर, बट एग्जैक्टली किस तरह की साइंस है ये Psychology। सो Psychology जनरली दो तरह से कैटेगराइज की जाती है। एक Psychology को सोशल साइंस कहा जाता है, एक Psychology को नेचुरल साइंस कहा जाता है। Psychology क्या है, एक आपकी नेचुरल साइंस है और एक जो Psychology है वो आपकी सोशल साइंस है। ठीक है, आप इसको फुल फॉर्म लिख लेना कि Psychology जनरली दो तरह से पढ़ी जाती है। अब अभी हम यहाँ डिटेल में पढ़ेंगे, मतलब डिटेल इन द सेंस कि अलग से एक थीम के अंदर डिस्कस करेंगे नेचुरल साइंस और सोशल साइंस को, जो आपने चैप्टर में भी पढ़ा था, यहाँ पर एक बार रिवाइज कर लेंगे। तो इस तरह से दो पार्ट्स में Psychology को डिवाइड किया जाता है। अब अगर हम बात करें सबसे पहले साइंस की, तो इंडिया में पोस्ट ग्रेजुएट और ग्रेजुएशन लेवल पर, अंडर ग्रेजुएशन लेवल पर और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पर, अ, साइंस की फैकल्टी के अंदर Psychology को पढ़ाया जाता है। बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिसके साथ में Psychology को पढ़ाया जाता है, जैसे हम न्यूरो साइंस, कंप्यूटर साइंस की बात करें तो इन सभी में आपके पास में साइकोलॉजिकल नॉलेज होना चाहिए और Psychology की ही वजह से न्यूरो साइंस और कंप्यूटर साइंस जैसे, अ, जो सब्जेक्ट्स हैं, जो डिसिप्लिन्स हैं, वो इवॉल्व हो पाए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में Psychology का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल है। वही हम बात करें आईटी एरियाज में, तो ह्यूमन कंप्यूटर के इंटरेक्शन के थ्रू, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू साइकोलॉजिकल नॉलेज और ज्यादा डेवलप हुआ है। जैसे आज के टाइम में हम रोबोट्स देखते हैं जो इंसानों की तरह काम करते हैं, हम कंप्यूटर देखते हैं, कंप्यूटर भी एक तरह से इंसानों की ही तरह काम करते हैं ना, जो मेमोरी को स्टोर कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं, डेटा को जो है प्रोसेस कर सकते हैं, डेटा कलेक्ट कर सकते हैं, हर एक चीज को सीख सकते हैं, चीजों को प्रोसेस कर सकते हैं। तो वैसे ही ह्यूमंस की तरह वर्क कर रहे हैं। और ये सारी चीजें कैसे पॉसिबल हो पाई, just because of the knowledge of Psychology. और इस साइकोलॉजिकल नॉलेज के थ्रू ही कॉग्निटिव प्रोसेसेस भी स्टडी, मतलब हम जो है मतलब इसमें भी डेवलपमेंट हो पाया। कॉग्निटिव प्रोसेसेस या कॉग्निशन को भी आगे देखते हैं। अच्छा वैसे एक चीज़ बताओ कि जो भी अभी तक पढ़ रहे हो, जो भी सारा कुछ मतलब पढ़ा हुआ है, चैप्टर भी अच्छे से समझा हुआ है, तो हर एक टॉपिक समझ में आ रहा है? जो भी अभी मैं आपको बता रही हूँ, जो भी मैं आपको बताते हुए चल रही हूँ, वो हर एक चीज़ समझ में आ रही है या नहीं समझ में आ रही है, मुझे ये भी बताओ, क्योंकि मुझे ये चीज़ जाननी है कि मैं जैसे भी आपको पढ़ाती हूँ, जैसे भी आपको एक्सप्लेन करती हूँ, क्योंकि ये बिल्कुल एक नया सब्जेक्ट है, एक बिल्कुल नया डिसिप्लिन है, तो आपको समझना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपको समझ में आनी चाहिए कि हम जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं, लाइक मैंने कॉग्निशन कहा तो कॉग्निशन किन चीज़ों से रिलेटेड है वो आप पढ़ चुके हो टॉपिक के अंदर। अगर अभी तक नहीं पढ़ा है तो जल्दी से जाओ पढ़ के आओ, उसके बाद में रिवीजन करना। तो जैसे कॉग्निशन मैंने कहा तो आपको याद होना चाहिए कि कॉग्निशन किन चीज़ों से रिलेटेड है, लर्निंग से रिलेटेड है, नोइंग से रिलेटेड है, अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड है। तो वो टर्म्स आपको पता होने चाहिए, टर्म्स का मीनिंग आपको पता होना चाहिए। जनरली क्या होता है कि चैप्टर वन पढ़ाया मैडम ने, पढ़ लिया, समझ में आ गया, हो गया, चैप्टर नंबर टू पर चलो। बट अगर मान लो मैं आपसे अभी पूछूं कि कॉग्निशन क्या है, या आप मेरे को बताओ कि Psychology एज अ साइंस कैसे, मुझे आप एक्सप्लेन करके बताओ, आप मुझे उसमें टर्म्स बताओ, आप मुझे न्यूरो साइंस क्या होता है ये बताओ, आप मुझे साइको एनालिसिस बताओ, ये सारे कॉन्सेप्ट्स आपने पढ़े हुए हैं, तो एग्जैक्टली आपको इन टर्म्स का मीनिंग पता होना चाहिए, आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में होनी चाहिए। नोट्स तो हम बनाते हैं, नोट्स हम बनाते हैं एक जनरल आइडिया के लिए, बट एग्जैक्टली जो आपके वो रियल नोट्स होते हैं ना, उसमें आप टर्म्स भी लिखते हो कि इस टर्म का ये मीनिंग होता है, तब आप बिल्कुल परफेक्ट होगे किसी चैप्टर में, किसी सब्जेक्ट में, किसी भी चीज में जिसको भी स्टडी कर रहे हो। तो यहाँ भी इन सारी चीजों को ध्यान में रखना, ठीक है। अब देखो, Psychology as a discipline today has two parallel streams which are. अब आज के टाइम में Psychology में दो मतलब जो है पैरेलल चीजें चलती हैं भाई, जो मैंने आपसे कहा है कि एक नेचुरल साइंस, एक सोशल साइंस। अब जैसे फिजिकल और बायोलॉजिकल साइंसेस हैं, तो फिजिकल और बायोलॉजिकल साइंसेस किन चीजों को लेके है कि आपकी पूरी बॉडी और आपके जितना भी पूरा उसके अंदर बायोलॉजिकल जो भी सारा कंपोजिशन है, तो उसको लेके उस एक तरह की साइंस को जो है यूज किया जाता है Psychology के अंदर। तो Psychology क्या करता है कि आपके बायोलॉजिकल प्रिंसिपल्स पर बहुत ज़्यादा फोकस करता है कि आपके जिस भी तरह से आपका पूरा बायोलॉजिकल कंपोजिशन है, आपकी जैसे भी बॉडी पूरी बनी हुई है, आपकी बॉडी में सारा काम चलता है, नर्वस सिस्टम काम करता है, ब्रेन काम करता है, सारे जितने भी आपकी मतलब जितने भी ऑर्गन्स है सारे काम करते हैं ना, तो आपके जो ये पूरे बायोलॉजिकल प्रिंसिपल्स हैं ये आपके बिहेवियर को किस तरह से अफेक्ट करते हैं। It assumes that all behavioural phenomena have causes which can be discovered if we can collect data systematically under controlled conditions. Here the aim of the researcher is to know the cause and effect relationship so that the prediction of the behavioral phenomena can be made and behavior can be controlled if needed. तो यहाँ पर ये एक चीज कही जा रही है कि रिसर्चर का काम है कि आप जैसे किसी भी तरह से बिहेव कर रहे हो, जैसे मैंने आपसे कहा कि आप बहुत रूडली बिहेव कर रहे हो, तो आप रूडली बिहेव क्यों कर रहे हो, उसका क्या कारण है, और आपके इस रूड बिहेव करने से क्या आपकी बॉडी पर इफेक्ट होने वाला है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये कहा जाता है कि बहुत ज्यादा गुस्सा मत करो, बहुत ज्यादा चिड़चिड़ाओ मत, नहीं तो आपकी मतलब आप ऐसे ही हो जाओगे, आपको छोटी छोटी बात पर गुस्सा आने लगेगा, आपके मतलब जो है आपकी बॉडी के लिए ये चीज़ अच्छी नहीं है। जैसे बीपी पेशेंट्स को कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा गुस्सा मत करो, नहीं तो बीपी हाई हो जाएगा, बीपी हाई हो जाएगा तो हो सकता है आपको हार्ट अटैक आ जाए, तो इसलिए आपके लिए ये चीज़ अच्छी नहीं है। तो आप किसी तरह से बिहेव करो तो उसके क्या रीजंस है और उसका क्या इफेक्ट होने वाला है, उस कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को रिसर्चर को यहाँ पर पता करना है। रिसर्चर का एम क्या है, इस कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप को पहचाने ताकि हम उस बिहेवियर को प्रिडिक्ट कर पाएं कि एग्जैक्टली ये बिहेवियर क्यों हो रहा है और इस बिहेवियर को हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो वो आपके फिजिकल और बायोलॉजिकल चीज़ों को यूज करके उस डेटा को कलेक्ट करके किया जाता है, आपकी बॉडी को ध्यान में रख के, आपके फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को ध्यान में रख के। वही हम बात करें सोशल साइंस की, तो Psychology में जो है सोशल और कल्चरल साइंस को भी यूज किया जाता है, जिसके अंदर हम साइकोलॉजिकल या सोशल फिनोमेना को स्टडी करते हैं। मतलब हम किसी भी चीज़ को स्टडी कर रहे हैं तो उसमें उसकी सोसाइटी, उसके कल्चर, इन सारी चीज़ों ने क्या एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, इसको हम ध्यान में रखते हैं। अभी हम फिजिकल बायोलॉजिकल कंपोजिशन की बात करेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप मुझे स्टडी कर रहे हो, आप एक साइकोलॉजिस्ट हो, आप मुझे स्टडी कर रहे हो, तो आप कैसे मेरे बॉडीली कंपोजिशन को, मेरे फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को, उन चीज़ों को ध्यान में रख के फिर आप स्टडी करोगे। दूसरी तरफ सोशल साइंस में क्या करते हैं कि मुझे आप स्टडी कर रहे हो तो मैं किस तरह के एनवायरनमेंट में रहती हूँ, किस तरह की सोसाइटी में रहती हूँ, वो सोसाइटी की चीज़ें मुझे कैसे अफेक्ट करती हैं, उस एक चीज़ को स्टडी किया जाता है। So that is your social and cultural sciences. Now psychology as a social science focuses on how behavioural phenomena can be explained in terms of the interaction that takes place between person and the socio-cultural context of which he or she is a part, and each behavioral phenomena is assumed to have multiple causes. तो यहाँ पर जब हम भी स्टडी करते हैं किसी भी फिनोमेना को तो हम उसके सोशो कल्चरल कंटेक्स्ट को ध्यान में रखते हैं कि कैसी सोसाइटी में कैसे कल्चर का वो पार्ट है, और इसी के साथ साथ में उसके बिहेवियरल फिनोमेना को फिर अज्यूम किया जाता है कि वो ऐसा बिहेवियर बिहेव कर रहा है तो उसके पीछे, मतलब वो ऐसा रिएक्ट या ऐसा रिस्पॉन्स कर रहा है तो उसके पीछे उसकी सोसाइटी, उसके कल्चर का क्या एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है। क्लियर है? ये भी आया है यहाँ पर समझ में।